नमस्कार, स्वागत है आपका Doctor Saheb में और मैं हूं आपके साथ सौम्या राठी। Doctor Saheb के आज के एपिसोड में हम ये समझने की कोशिश करने वाले हैं कि IVF की जो प्रोसेस होती है उसमें फीमेल के एग्स का हेल्दी होना ये कितना ज़रूरी है, एग्स की हेल्थ इस पूरी प्रोसेस में क्या रोल निभाती है। और इस बारे में जानकारी देने के लिए इस वक्त मेरे साथ बैठे हैं Dr. Himanshu Roy, जो कि बिहार के सबसे जाने माने और ट्रस्टेड IVF स्पेशलिस्ट में से एक हैं। सबसे पहले Doctor Saheb नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
Thank you so much.
Doctor Saheb, IVF की प्रोसेस में एक फीमेल के एग्स का हेल्दी होना ये कितना इंपॉर्टेंट है?
Saumya ji, ये बहुत बेसिक क्वेश्चन है बिकॉज आप जो चीज़ पूछ रही हैं एग्स के बारे में, एक्चुअली वो एग ही होता है वो जो फर्टिलाइज होके वो बच्चा बनता है। तो एग ही अगर हेल्दी नहीं रहेगा, जो बेसिक इंग्रेडिएंट जिसको बोलते हैं, तो वो अगर अच्छा नहीं रहेगा तो प्रेगनेंसी का चांसेस बहुत बहुत पुअर रहता है। एग का हेल्दी होना तो बहुत ज़रूरी है। एग्स का न्यूमेरिकली भी ठीक रहना और क्वालिटेटिवली भी ठीक रहना बहुत ज़रूरी है। बिकॉज एग्स जो होते हैं एक्चुअली जो औरत अपने माँ के पेट में जब रहती है उसी समय उसको एग्स मिल जाते हैं अपनी मदर से, और वो पूरे लाइफ लॉन्ग वैसे ही पड़े रहते हैं। और प्यूबर्टी के आसपास में वे एग्स हर महीना, वो जो एग्स का रिजर्व एक औरत के अंदर में दिया हुआ है उसमें हर महीना उसमें से कुछ कुछ एग्स निकल निकल के डेवलप होना शुरू होते हैं। तो एग का क्वालिटी एक्चुअली समझिए एक तरह से निर्धारित तो हो जाता है जब वो औरत अपने माँ के पेट में रहती है तभी बेसिकली उसका जो स्पेशली जेनेटिक ट्रेट्स होता है। और उसके बाद में इन्वायरमेंट का भी इफेक्ट पड़ता है, कैसा उसका पोषण रहा, कैसा पॉल्यूशन उस इलाके में है कि नहीं, क्या है क्या नहीं है, ये सब का भी फ़र्क पड़ता है। और जैसे जैसे एजिंग होते जाता है वैसे वैसे जितने भी हेल्दी एम्ब्रियोज होते हैं वे पहले ओवुलेट करना शुरू करते हैं, और जैसे जैसे एज बढ़ते जाता है बचे हुए जो एग्स रहते हैं उनका क्वालिटी माने नेचुरली जो रहता है वो पुअरर क्वालिटी का होता है, बिकॉज उसका एज बढ़ते जाता है। किसी 20 साल की औरत के अंदर में जो उस महीने में फॉलिकल्स जो हम लोग को दिख रहे हैं वो एक्चुअली 20 साल पुराने एग्स हैं, लेकिन जो 30 साल की औरत अगर फॉलिकल मॉनिटरिंग के लिए आ रही है और उसको एग्स जो उस महीना में बन रहे हैं तो वो नए एग्स नहीं बन रहे हैं उस दिन के, वे भी वो 30 साल अब पुराने हो गए। तो 20 साल की औरत और 30 साल की औरत में 10 साल का एक फासला रहता है। 10 इयर्स ओल्ड ओल्डर ग्रुप के एग्स को वो लेके वो अब चल रही है। उसी तरह अगर हम 40 साल के बाद पर आए तो जैसे हम लोग का बॉडी का हर सिस्टम कमज़ोर होने लगता है, एग को भी आप उसी तरह का एक इंडिविजुअल समझिए, और वो भी 40 साल तक रखे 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 उसके जो सिस्टम्स होते हैं अंदर सेल में मैकेनिज्म, जो सेल मेटाबॉलिज्म होता है उसके अंदर जो माइटोकॉन्ड्रिया रहता है जो एनर्जी प्रोवाइड करता है, वे सब कम हो जाते हैं। और अगर एम्ब्रियोज के क्वालिटी को देखा जाए, एग्स के क्वालिटी को, तो देखा गया है कि 35 साल के बाद से जैसे जैसे इजाफा हो जा, होते जाता है हर साल, वैसे वैसे अगर एग्स का जेनेटिक टेस्ट किया जाए, उसमें माइटोकॉन्ड्रियल स्टडी किया जाए, तो ये दोनों ही लिहाज से वे जेनेटिकली भी पुअर क्वालिटी के होते जाते हैं और अंदर उसमें जो मेटाबॉलिज्म होता है सेल डिवाइड करने का, इसलिए कि एग्स में क्या है, एग्स के अंदर न्यूक्लियस होता है और स्पर्म भी न्यूक्लियस देता है और दोनों मिलकर फर्टिलाइज होकर एक नया इंडिविजुअल बनाते हैं जिसको जाइगोट हम लोग बोलते हैं, और फिर वो डिवाइड करने लगता है। तो ये डिवीजन में न्यूक्लियस जो बनता है, जो जीन्स रहते हैं, वे सब जो अलग अलग होते हैं, वो बहुत कॉम्प्लेक्स मैकेनिज्म होता है। जैसे हम लोग क्रेन्स देखते हैं, रोड बन रहा है, अभी मेट्रो प्रोजेक्ट आप लोग देख रहे हैं सामान उठाने के लिए, उसी तरह जीन्स को भी खींचने के लिए अंदर में एक कुछ प्रणाली होती है, उसके लिए एनर्जी की ज़रूरत होती है और वो एनर्जी जो है एज के साथ और किसी किसी औरत में किसी बीमारी के चलते एज के पहले भी ये प्रणाली हम लोग की ख़राब हो सकती है और सेल डिवीजन ख़राब हो जाता है, जिसके चलते एग्स पुअर क्वालिटी के होते हैं, एम्ब्रियोज भी पुअर क्वालिटी के बनते हैं, प्रेगनेंसी का चांसेस पुअर हो जाता है, या जो एम्ब्रियोज बनेंगे वे एबनॉर्मल फीटस हो सकते हैं, अबॉर्शन का चांसेस ज़्यादा रह सकता है। तो एग का क्वालिटेटिवली ठीक रहना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और इसके लिए वेरियस जो एक तो लाइफस्टाइल है कि हेल्दी लाइफस्टाइल अपना रखना है, पॉल्यूशन से दूर रहना है, अच्छा स्वस्थ भोजन रखना है, लेकिन साथ साथ में अगर किसी औरत में अगर पता चलता है कि एग्स अगर अच्छे नहीं बन रहे हैं, नहीं दिख रहे हैं, तो हार्मोन्स के द्वारा भी एग्स को बनाने की दवाएं होती हैं और एनर्जी प्रोवाइडर्स खासकर एंटीऑक्सीडेंट्स, आजकल कोएंजाइम क्यू का यूज़ हो रहा है, इस तरह के तमाम चीज़ होते हैं जिनसे कि एग्स की क्वालिटी में सुधार किया जा सकता है। बट ये हंड्रेड परसेंट श्योर नहीं होता है कि एक्चुअली एग के क्वालिटी को हम लोग बिना IVF किए हुए कैसे देखें और करने के बाद भी हम लोग उसको सुधारें कैसे, इसका फुल प्रूफ नहीं प्लान है। अभी नए नए टेक्निक्स आ रहे हैं जैसे साइटोप्लाज्मिक ट्रांसफ़र, उसमें अगर 40 साल की औरत है उसका न्यूक्लियस तो उसी का रहेगा, लेकिन जो मैंने बताया क्रेन मैकेनिज्म जो सेल डिवीजन में हेल्प करता है, साइटोप्लाज्म में जो अपैरेटस रहता है उस पूरे साइटोप्लाज्म को किसी यंग औरत से लेकर दिया जा सकता है, तो इसको साइटोप्लाज्मिक ट्रांसफ़र बोलते हैं। तो ये सब नई नई टेक्निक्स आ रही हैं जिससे कि हम लोग एक के क्वालिटी पर भी एक दिन न एक दिन विजय पा लेंगे।
जी। उम्मीद करती हूँ कि Doctor Saheb ने जो सारी बातें बताई हैं आपने उन्हें ठीक तरीके से सुना और समझा होगा। इसी के साथ जल्द मुलाकात होगी अगले एपिसोड में। तब तक के लिए अगर वीडियो को फेसबुक पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक करें, यूट्यूब पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। कमेंट सेक्शन या मेल बॉक्स के माध्यम से आप बता सकते हैं कि Doctor Saheb से आपके और क्या सवाल हैं। धन्यवाद।